Welcome everyone to our YouTube channel. आज के वीडियो में फोरियर सीरीज ये यूनिट का सेकंड प्रॉब्लम स्टडी करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, क्वेश्चन में लिखा है find the Fourier series for f of x equal to, देखो यहाँ पे फंक्शन दिया है f of x equal to e to the power minus x in, यहाँ पे इंटरवल दिया है from zero less than x less than two pi. तो चलो हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए हम वही फार्मूलेज और वही रूल्स का यूज करेंगे जो इसके पहले हमने फोरियर सीरीज के स्टार्टिंग के बेसिक लेक्चर्स में कवर किए थे। तो अगर आपने इसके पहले के स्टार्टिंग के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप याद से देख लीजिएगा, उससे आपका फोरियर सीरीज का पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, उसमें आपको सारे के सारे फार्मूलेज मिल जाएंगे। तो ये प्रॉब्लम सॉल्व करते समय सबसे पहले आप, अ, यहाँ पे फंक्शन की तरफ ध्यान दो। फंक्शन क्या दिया है, f of x equal to e to the power minus x. बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है। इसके पहले जो हमने फर्स्ट प्रॉब्लम लिए थे उसमें भी हमने जो है बहुत ही इजी फंक्शन लिए थे, जो कि था इसके पहले के प्रॉब्लम में f of x equal to x. देखो इसके पहले का प्रॉब्लम हम आपको बता देते हैं। देखो इसके पहले हमने ये प्रॉब्लम कवर किए थे, उसमें फ-, यहाँ पे फंक्शन था f of x equal to x और जो zero to two pi interval वही था और ये प्रॉब्लम हमने सॉल्व किए थे। इसका वीडियो आपको जरूर दे, देख लेना चाहिए। फोरियर सीरीज के हर एक प्रॉब्लम जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलो अब आज की प्रॉब्लम की तरफ यहाँ पे जाएंगे। तो यहाँ पे जो गिवन फंक्शन है वो हम पहले यहाँ लिख लेंगे। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे क्या दिया है, गिवन फंक्शन is, तो यहाँ पे दिया है गिवन फंक्शन, यहाँ एज it is लिखना है f of x equal to e to the power minus x दिया है और इसके लिए इंटरवल क्या दिया है, zero less than x less than two pi, ठीक है, ये दिया हुआ है। तो अब हमें ये फंक्शन के लिए फोरियर सीरीज तैयार करना है। तो सबसे पहले फोरियर सीरीज का फार्मूला हम यहाँ पे लिख लेते हैं। फार्मूला अगर आपको नहीं पता तो आप जरूर अपने, अपने नोटबुक में लिख के रखो, जो अभी हम यहाँ पे लिख लेने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे वी हैव, देखो फार्मूला यहाँ पे लिख ले फोरियर सीरीज का, we have that is f of x equal to, क्या फार्मूला है, that is a zero by two, then यहां पे plus summation of n equal to one up to infinity, then a n cos of n x plus summation of n equal to one up to infinity, then यहां पे b n sine of n x. देखो ये फार्मूला है, ये फार्मूला किसका है, तो ये है फोरियर सीरीज का स्टैंडर्ड फार्मूला जो अब हमें यहाँ पे यूज करना है और इसी का यूज करके हमें यहाँ पे फोरियर सीरीज तैयार करना है for the for the function. Function क्या दिया है, फंक्शन दिया है f of x equal to e to the power minus x, ये फंक्शन के लिए।
हमें सॉल्व करना है। तो, तो ये फ़ंक्शन के लिए अगर आपको ये फोरियर सीरीज़ तैयार करना है तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा? A zero a n b n का वैल्यू यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। आपके पास a zero a n b n का वैल्यू है क्या? नहीं, अभी हमारे पास a zero a n b n नहीं है तो हम क्या करेंगे? ये तीनों को पहले अलग से फाइंड आउट कर लेंगे then after उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे, तब जाके ये पूरा का पूरा इक्वेशन फोरियर सीरीज़ का तैयार हो जाएगा और प्रॉब्लम यहाँ पे पूरा हो जाएगा। तो ये जो इक्वेशन हमें मिला है, ये जो हमने इक्वेशन लिया है, इसको फ़िलहाल as a equation number one दे दो, यही फोरियर सीरीज़ का आखिरी स्टेटमेंट रहेगा। लेकिन उसके लिए a zero a n b n find out करना है तो चलो सबसे पहले हम यहाँ पे ए ज़ीरो फाइंड आउट कर लेंगे। तो यहाँ पे ए ज़ीरो फाइंड आउट करना है तो यहाँ पे हम लिख लेंगे now A zero का फार्मूला क्या होता है? देखो ए ज़ीरो का फार्मूला होता है, अगर आपके पास फार्मूला नहीं लिखा है तो लिख के रखो one by pi integral from zero to two pi then f of x into d x. ये फार्मूले से आपको क्या फाइंड आउट करना है? ये फार्मूले से आपको ए ज़ीरो फाइंड आउट करना है। यहाँ पे देखो ज़ीरो टू टू पाई जो दिया हुआ है, यहाँ पे लिमिट वो हमने लिख लिया है फ्रॉम ज़ीरो से टू पाई, इसलिए हमने ज़ीरो से टू पाई यहाँ पे लिख दिए। और एफ़ ऑफ़ एक्स यानी ये जो एफ़ ऑफ़ एक्स है ये उठा के अब यहाँ पे हमें पुट करना है, फिर उसको इंटीग्रेट करना है, उससे हमें ए ज़ीरो मिल जाएगा। अब ए एन बी एन का क्या होता है, आ, क्या क्या होता है फार्मूला, वो भी हम आ, आगे चल के बताएँगे। पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। चलो यहाँ पे एफ़ ऑफ़ एक्स पुट कर लेंगे। एफ़ ऑफ़ एक्स है e to the power minus x, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे one by pi then integral from zero to two pi f of x का वैल्यू क्या है, e to the power minus x यहाँ रखो इंटू डी एक्स। तो चलो अब यहाँ पे इसको इंटीग्रेट करो। अब इंटीग्रेट करना है तो एक्सपोनेंशियल को इंटीग्रेट करने का फार्मूला, एक्सपोनेंशियल का इंटीग्रेशन एक्सपोनेंशियल खुद होता है, लेकिन exponential e to the power क्या है, माइनस एक्स, मतलब माइनस जो है वो हमें बाहर निकालना है। तो हम यहाँ पे इंटीग्रेट कर रहे हैं। देखो इंटीग्रेट करने के बाद जो माइनस है वो हम यहाँ बाहर ले लेते हैं, माइनस वन बाय पाई ऐसा हम यहाँ रख देंगे। और इंटीग्रेट करने के बाद e to the power minus x यहाँ पे रखते हैं और उसका लिमिट जो है वो जीरो से लेके टू पाई लिमिट अब हमें पुट करना है। देखो हमने इंटीग्रेट कर लिया है, e to the power minus x का इंटीग्रेशन होता है e to the power minus x by minus one, तो वो जो माइनस है वो हमने यहाँ बाहर ले लिए, ठीक है। और e to the power minus x as it is रखे क्योंकि यहाँ पे अब हमें लिमिट पुट करना है। तो चलो लिमिट अब हम यहाँ पुट करेंगे। तो लिमिट किसका है, तो ये लिमिट है x का। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे x के जगह जहाँ जहाँ पे x है वहाँ वहाँ पे आ, x का आ, x का लिमिट यानी अपर लिमिट लोअर लिमिट वो हमें पुट करना है। अपर लिमिट क्या है, अपर लिमिट है टू पाई और लोअर लिमिट क्या है, तो लोअर लिमिट है जीरो। तो चलो यहाँ अपर लिमिट पुट करेंगे, सबसे पहले टू पाई और उसके बाद जीरो। तो हम यहाँ पे लिखेंगे minus one by pi as it is रहेगा। और अब देखो हम यहाँ रखेंगे सबसे पहले अपर लिमिट यानी e to the power minus of two pi और लोअर लिमिट यानी minus e to the power zero.
ये देखिए इस तरह से। अब e to the power zero यानी होता है वन, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा वन और ये e to the power minus two pi as it is रहेगा, ठीक है। और ये जो है ये माइनस से आप चाहे तो अंदर में मल्टीप्लाई कर लो या फिर उसको बाहर ही रहने तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो चलो यहाँ पे फाइनली ए जीरो हम लिखते हैं, ए जीरो, तो ये माइनस वन बाय पाई, ठीक है, और अंदर में क्या है e to the power minus of two pi minus of one, ये देखिए इस तरह से, ओके। तो अब आप चाहे तो माइनस से मल्टीप्लाई कर लो, जो हमने कहा था माइनस से मल्टीप्लाई करने के बाद ये टर्म माइनस हो जाएगा, ये टर्म प्लस हो जाएगा, तो इसको पहले लिखो, इसको बाद में लिखो। तो हम लिख रहे हैं one minus e to the power minus of two pi divided by pi, ऐसा हम लिख देंगे। तो ये हमें क्या मिला, ये हमें फाइनली ए जीरो मिल चुका है। ए जीरो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, A zero A N B N तीन चीजें हमें फाइंड आउट करना है, उसमें से ए जीरो मिल गया। अब चलो A N and B N find out कर लेंगे। उम्मीद करते हैं कि ए जीरो किस तरह से फाइंड आउट किए ये आपको समझ में आ गया होगा। और अब चलो ए एन फाइंड आउट करेंगे। तो ए एन फाइंड आउट करने के लिए फार्मूला, तो चलो हम यहाँ पे फार्मूला लिख लेंगे, now A N. So A N find out करने के लिए बिल्कुल इसी तरह का फार्मूला है जो ए जीरो के लिए था, one by pi zero to two pi f of x उसमें भी रहेगा, लेकिन थोड़ा सा चेंज, देखो चेंज क्या है, वन बाय पाई उसमें भी है, इंटीग्रल जीरो से टू पाई यहाँ पे भी है, एफ ऑफ एक्स यहाँ पे भी है, लेकिन एफ ऑफ एक्स के बाद यहाँ पे क्या लिखना है, तो एफ ऑफ एक्स के बाद आपको यहाँ पे कॉस का टर्म लिखना है, क्योंकि देखो अगर आपको नहीं पता कि कॉस आएगा कि साइन आएगा तो कैसे समझ में आएगा, तो देखो यहाँ पे ए एन के पास में क्या है, ए एन के पास कॉस है और बी एन के पास साइन है, तो ए एन फाइंड आउट करते समय भी वहां पे कॉस आएगा, f of x into cos of n x, ऐसा। ये देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो भूल जाते हैं कि यहाँ पे f of x into cos n x है या f of x into sine n x है, तो ये, आ, ये, ये जो है ये याद रखना बहुत आसान है। देखो ए एन में यहां पे भी कॉस है तो यहां पे भी ए एन के टाइम आएगा कॉस, यहां पे देखो बी एन के साइड में साइन है, तो जब हम बी एन फाइंड आउट करेंगे तो उसमें साइन एन एक्स आएगा, फार्मूला यही रहेगा, बस कॉस के जगह साइन हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। और ये याद रखना आसान हो गया। और अब चलो हम इसको सॉल्व करेंगे। अब इसको सॉल्व करना है तो फार्मूला यहाँ पे क्या लगेगा वो बताते हैं, लेकिन फार्मूला यूज करने के पहले यहाँ पे एफ ऑफ एक्स का वैल्यू पुट कर लो। हमने अभी तक एफ ऑफ एक्स का वैल्यू नहीं पुट किए। एफ ऑफ एक्स का वैल्यू है e to the power minus x into cos of n x into d x, ठीक है। अब हमें इसको इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ये कहेंगे कि सर यहाँ पे इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला अप्लाई करो, या नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ये कहेंगे कि सर इन, आ, कि sir successive integration by parts use करो, क्योंकि इसके पहले के वीडियो में, इसके पहले देखो, इसके पहले का जो वीडियो था उसमें जो हमने प्रॉब्लम लिए थे, देखो ये जो प्रॉब्लम था उसमें हमने ए एन फाइंड आउट करते समय यहाँ पे और बी एन फाइंड आउट करते समय यहाँ पे दोनों जगह पे सक्सेसिव इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला यूज किए थे।
लेकिन यहाँ पे देखो जो आज का प्रॉब्लम है, आज के प्रॉब्लम में हमें यहाँ पे सक्सेसिव इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का फार्मूला यूज नहीं करना है। वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली फार्मूला अप्लीकेबल है। देखो डायरेक्ट फार्मूला फार्मूला हम यहाँ पे पहले आपको लिख के देते हैं। देखो फार्मूला क्या है, हमने इसके पहले भी उसके ऊपर एक वीडियो बनाए थे, उसमें हमने फार्मूले सब लिखा के दिए थे। वो फार्मूला देखो यहाँ लिख के देते हैं, अगर आपके पास अभी भी नहीं लिखा है तो तुरंत अपने नोटबुक में लिख के रखो। तो फार्मूला ऐसा है, integration of e to the power a x into cos of b x into d x. देखो ये फार्मूला है, ये फार्मूला अब हमें यहाँ पे यूज करना है। ये होता है that is e to the power a x by a square plus b square, और अब इसके बाद ब्रैकेट में रहेगा that is a cos of b x plus b sine of b x. ये फार्मूला अब हमें यहाँ पे b sine of b x, देखो ये फार्मूला यहाँ पे यूज करना है। ये काफी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, अभी भी आपके पास चांस है, आपके पास अगर नहीं लिखा है तुरंत ये लिख के रखो। ये फार्मूले का यहाँ पे यूज किस तरह से होगा ये समझ लो, क्योंकि यहाँ पे ए और बी का वैल्यू जो है ये आपको यूज करना है, और ए और बी का वैल्यू यूज करके ही ये फार्मूला आप अप्लीकेबल, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देखो इंपॉर्टेंट है इसलिए हमने यहाँ स्टार लिखा है, ठीक है। तो चलो अब ये फार्मूला यहाँ पे यूज करते हैं। तो ये फार्मूला अगर आपको यहाँ यूज करना है तो क्या है यहाँ पे ए की वैल्यू या क्या है यहाँ पे बी की वैल्यू, तो चलो यहाँ बताते हैं। तो यहाँ पे ए की वैल्यू, यहाँ पे ए की वैल्यू है माइनस वन, और यहाँ पे बी की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू यहाँ पे एन है, ठीक है। क्योंकि देखो e to the power a x into cos b x है, तो देखो एक्स का, एक्स का जो कोएफिशिएंट है, एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ है माइनस वन, यानी ए का वैल्यू माइनस वन है, और यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट एन है, यानी बी का वैल्यू एन है, ठीक है। और अब उसी का यूज करके यहाँ पे इस तरह से इंटीग्रेट करना है। तो देखो यहाँ पे रिजल्ट हम डायरेक्टली लिख लेंगे अब। तो वन बाय पाई बाहर में है तो हम यहाँ पे लिख लेंगे सबसे पहले वन बाय पाई जो कि बाहर में है, और ये इंटीग्रेट होने के बाद हमें upper limit lower limit put करना है तो हम ब्रैकेट में दे देंगे, हम चाहे तो इसको कर्ली ब्रैकेट में दे देंगे। चलो अब यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमने कर्ली ब्रैकेट किए और अब इसके अंदर हम यहाँ पे रिजल्ट लिखेंगे। तो e to the power a x यानी e to the power minus x, ठीक है, इस तरह से, क्योंकि a का वैल्यू माइनस वन है इसीलिए। उसके बाद डिनोमिनेटर में है a square plus b square, a square यानी माइनस वन का स्क्वायर और एन का स्क्वायर, यानी हम यहाँ पे लिख लेंगे एन स्क्वायर प्लस वन। आप चाहे तो एन स्क्वायर प्लस वन लिखो या वन प्लस एन स्क्वायर लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको, अगर आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा है तो हम एक काम करते हैं, वन प्लस एन स्क्वायर ऐसा लिख लेते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगले स्टेप में हम उसको एन स्क्वायर प्लस वन ऐसा कर लेंगे।
ठीक है, चलो ये स्टेप हो गया। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या लिखा है, तो यहाँ पे लिखना है a cos b x, a का वैल्यू क्या है माइनस वन, तो यहाँ माइनस वन आएगा, ठीक है, और यहाँ पे एन आएगा, ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा minus of cos of n x ऐसा, और यहाँ पे b sine b x, b का वैल्यू एन है तो यहाँ एन आएगा, हम यहाँ लिख लेंगे n sine of n x, इस तरह से ब्रैकेट पूरा करो, करली ब्रैकेट पूरा करो। ये देखिए फाइनली हमने ये इंटीग्रेशन का डायरेक्ट फार्मूला यहाँ पे यूज किया, लेकिन अपर लिमिट लोअर लिमिट अभी तक हमने यहाँ पुटअप नहीं किया है। तो देखो अपर लिमिट यहाँ पे लोअर लिमिट है जीरो एंड अपर लिमिट है टू पाई। अब हमें ये लिमिट भी यहाँ पे पुट करना है, ठीक है। तो चलो अब ये लिमिट पुटअप करने का काम करेंगे, क्योंकि लिमिट जब तक आप पुटअप नहीं करोगे प्रॉब्लम में इंटीग्रेशन कंप्लीट नहीं होता है। तो चलो अब लिमिट पुटअप करना स्टार्ट करते हैं। तो लिमिट पुटअप करना है तो पहले x के जगह जहां जहां पे x है वहां टू पाई रखो, फिर जहां जहां पे x है वहां पे जीरो रखो, क्योंकि upper limit minus lower limit होता है। तो ये जो वन बाय पाई बाहर में है उसको बाहर ही रहने दो। देखो हम यहां से सॉल्व करेंगे क्योंकि ये काफी लंबा जाएगा ना उधर, इसलिए हम यहां से सॉल्व कर रहे हैं। सो वन बाय पाई बाहर है तो बाहर रहने दो। अब हम इसको स्क्वायर ब्रैकेट में देंगे। आपको क्या करना है, ये कर्ली ब्रैकेट के अंदर जो कुछ भी है वो बाय यूजिंग अपर लिमिट पहले पूरा लिख लेना है, फिर आ, फिर minus by using lower limit लिखना है। तो ये पूरा अपर लिमिट का यूज करके अगर लिखना है तो यहाँ अपर लिमिट टू पाई आएगा, यहाँ टू पाई आएगा, यहाँ टू पाई आएगा। तो ये ऐसा होगा e to the power minus two pi by one plus n square, है कि नहीं। और उसके बाद यहाँ पे आ, यहाँ पे हम लिख लेंगे, इसको ब्रैकेट में दे देंगे minus cos of two n pi ऐसा दे देंगे, या एन टू पाई ऐसा लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, plus n sine of two n pi ऐसा दे देंगे, ठीक है। तो ये हो गया बाय यूजिंग अपर लिमिट। ये पूरा टर्म हमने बाय यूजिंग अपर लिमिट लिख दिया। देखो जहां जहां पे एक्स था वहां पे वहां वहां पे टू पाई आ गया। और अब यही आपको लिख लेना है बाय यूजिंग लोअर लिमिट। तो अब माइनस देखो माइनस यहां देते हैं, अब जहां जहां पे एक्स है वहां जीरो रखो, यहां जीरो, यहां जीरो और यहां zero. So e to the power zero by one plus n square, और अब ये minus cos of zero plus यहां पे एन साइन ऑफ जीरो। ये देखो ये हमने अपर लिमिट और लोअर लिमिट दोनों पुटअप कर लिए हैं, ओके। और अब अब यहां पे देखो क्या होता है, थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं, ठीक है, ताकि ये स्टेप यहाँ पे आ जाए। थोड़ा सा इसको ऊपर भी कर लेते हैं, ठीक है। और अब चलो यहाँ पे हम सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, ये सबसे पहले वन बाय पाई बाहर में है तो बाहर रहने दो। उसके बाद यहाँ पे क्या बचेगा, तो e to the power minus two pi as it is रहेगा। थोड़ा सा इसको नीचे कर लेते हैं क्योंकि ये जगह लेंगे काफ़ी सारा। तो ये हम ये लिखेंगे वन बाय पाई बाहर में है और ये ब्रैकेट में e to the power minus two pi as it is रहेगा divided by one plus n square भी एज it is रहेगा। बिल्कुल स्टेप वाइज चल रहा है, ज़्यादा जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि प्रॉब्लम सॉल्व करते समय इतना फास्टली वो सॉल्व कर लेते हैं कि कुछ स्टेप्स जो है वो बीच में रॉन्ग हो जाती है। रॉन्ग नहीं होना चाहिए, इसलिए बिल्कुल आराम से सॉल्व करो, क्योंकि यहाँ पे गलती होने के चांसेस होते हैं। अब ये cos of two n pi तो ये होता है वन और sine of two n pi ये होता है जीरो, ठीक है। तो देखो कहाँ पे क्या आएगा वो हम आपको लिख के दे, देते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये जो कॉस वाला टर्म है यहाँ पे वन आएगा, साइन वाला जो टर्म है यहाँ पे जीरो आएगा, और ओके, और फिर ये कॉस जीरो की जगह वन आएगा, साइन जीरो की जगह यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ठीक है। मतलब वन जीरो वन जीरो ऐसा रखना है। तो देखो रखने के बाद ये क्या होता है, तो ये ब्रैकेट में ये minus one plus zero, then ये ब्रैकेट पूरा, फिर ये माइनस, ये e to the power zero यानी वन हो जाएगा divided by one plus n square, और यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन है और प्लस जीरो। देखो यहाँ गलती नहीं होनी चाहिए, यहीं पे गलती होती है। देखो ये जो लास्ट, ये जो स्टेप है ना जो हमने अभी लिखे हैं, यहाँ पे गलती होती है। गलती कहाँ पे होती है समझ में आ गया आपको? आपको यहाँ पे लगे तो लिख के देते हैं क्योंकि कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्या लिख के देते हैं कि साइन ऑफ जीरो आपको रखना है जीरो, कॉस ऑफ जीरो आपको रखना है वन, then आपको रखना है साइन ऑफ टू पाई ये रखना है जीरो, और फिर कॉस ऑफ टू पाई ये रखना है वन। तो ये चीजें ध्यान में रखो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है इस तरह से, ओके। और हमने वही किए हैं। और अब देखो अब ये क्या होगा, यहाँ पे e to the power minus two pi by one plus n square है और यहाँ पे one by one plus n square है, तो इसका डिनोमिनेटर इसका डिनोमिनेटर सेम है, तो न्यूमरेटर में क्या होगा, देखो ये माइनस है, ये माइनस यहाँ बाहर ले लो, और ये देखो ये माइनस है माइनस है, ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो इसकी बाद की स्टेप हमें लिखना है, तो इसके बाद की स्टेप जो है थोड़ा सा इसके ऊपर में लिखते हैं हम, ये हम यहाँ लिख लेंगे, वन बाय पाई बाहर में है, और अब ये e to the power minus two pi divided by one plus n square, और ये जो माइनस है वो यहाँ बाहर लगा दो यहाँ पे, ठीक है, ये माइनस बाहर ले लिए, और ये माइनस माइनस हो गया प्लस, तो ये हो गया plus one by one plus n square ऐसा हो गया। देखो काफी सारे टर्म्स जो है यहाँ पे कम हो गए हैं, ठीक है। ये माइनस को हमने बाहर ले लिए और ये माइनस माइनस ये हो गया प्लस, समझ में आया? ओके, अब ये दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, जो न्यूमरेटर में है, न्यूमरेटर में यहाँ पे आ, जो प्लस माइनस जो भी करना है वो कर लेंगे, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे। फाइनल स्टेप अब यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे फाइनल स्टेप क्या आता है, एक मिनट। तो ये फाइनल स्टेप ऐसा है, that is one plus one plus नहीं, one minus e to the power minus of two pi divided by n into n नहीं, यहाँ पे पाई आएगा, क्योंकि ये जो पाई है ना बाहर में उसका हम यूज कर रहे हैं पाई, और फिर वन प्लस एन स्क्वायर। ये फाइनल स्टेप है, ये हमें फाइनली ए एन मिल चुका है और इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है फिलहाल। ये ए एन जो है सफिशिएंट है, इसके आगे ये सॉल्व नहीं होगा। फाइनली हमें ए एन मिल गया। समझ में आया ए एन किस तरह से हुआ है, जरा एक बार चेक कर लो। ये देखो काफी ये बड़ा हो गया है, थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं, दिखेगा आपको। ये देखो ए एन हमने कहाँ से स्टार्ट किए वो समझ लो। हमने ए एन जो है वो यहाँ से स्टार्ट किए है, देखो ये है, यहाँ से ए एन स्टार्ट हुआ है और ये फार्मूला यूज हुआ है जो कि काफी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसका यूज करके ही हमने सॉल्व किया है। हमने फिर यहाँ पे upper limit lower limit put up किए और यहाँ ए एन मिल गया। और अब ए एन के बाद क्या होता है, ए एन के बाद होता है बी एन। तो चलो अब बी एन सॉल्व करेंगे, बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व करना है बी एन। आपको बस कॉस के जगह अब यहाँ पे साइन, साइन you use करना है और वहां पे जब आप साइन यूज करोगे तो भी आपको इसी तरह का एक फार्मूला जो है वो वहां पे यूज करना है। चलो अब यहाँ पे ए एन के बाद बी एन हम फाइंड आउट करेंगे बिल्कुल इसी तरह से। तो इसको हम साइड में ले लेंगे क्योंकि बी एन हम इसी के साइड में यहाँ पे सॉल्व करेंगे, देखेंगे इतनी जगह में सॉल्व होता है कि नहीं। तो चलो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे बी एन के लिए फार्मूला लिख, लिख लेंगे। जब तक आप फार्मूला नहीं लिखेंगे तब तक सॉल्व करने में दिक्कत होगी। तो बी एन का फार्मूला, सो बी एन का फार्मूला होता है जो हमने कहा था कॉस के जगह साइन यूज करना है, बाकी सब कुछ एज it is रहेगा। One by pi then integration of zero से two pi f of x into cos के जगह अब आएगा sine of n x into d x. ये देखिए फार्मूला है बिल्कुल उसी तरह का, कॉस के जगह वहां पे साइन हमें यूज करना है। और अब यहाँ पे एफ ऑफ एक्स का वैल्यू पुट करो, जो हमें पता है स्टार्टिंग में एफ ऑफ एक्स का वैल्यू क्या है पता है आपको, ठीक है। तो हम यहां लिख लेंगे वन बाय पाई बाहर में है, इंटीग्रेशन जीरो से two pi f of x का वैल्यू है e to the power minus x into sine of n x into d x. और अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए आपको कोई भी इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स या successive integration by parts use करने की जरूरत नहीं है। इसी तरह का फार्मूला आपको वहां पे यूज करना है, बिल्कुल इसी तरह का यूज होना है। तो देखो फार्मूला क्या है, थोड़ा सा चेंज है बस, यहाँ पे कॉस के फॉर्म में है ना, वो साइन के फॉर्म में रहेगा। तो फार्मूला ऐसा है, integration of that is e to the power a x into sine of b x, ये फार्मूला रहेगा इंटू डी एक्स। तो फार्मूला में देखो इसी तरह का है, बस थोड़ा सा यहाँ पे हमें चेंज करना है। देखो चेंज में क्या रहेगा, कॉस और साइन की टर्म जो है वो एक्सचेंज करना है। यहाँ पे साइन है वो इधर ले आना है, यहाँ का कॉस इधर शिफ्ट करना है, लेकिन माइ माइनस है, तो ये ऐसा है e to the power a x by a square plus b square, bracket के बाहर का टर्म एज it is है और ब्रैकेट के अंदर जो हमने कहा था यहाँ पे ए कॉस बी एक्स था, तो अब यहाँ पे हो जाएगा a sine b x और माइनस हो जाएगा, प्लस की जगह माइनस यहाँ पे b cos of b x. Formula याद करना बहुत आसान है, जब आप आ, इस तरह के दो चार प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे तो आपको जो फार्मूला है वो याद हो जाएगा, बहुत ही आसान फार्मूला है। और अब हमें इसी का यहाँ पे यूज करना है। यहाँ पे फिर से हम स्टार दे देते हैं क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट फार्मूला है। इस तरह के फार्मूलेज आपको एग्जाम में यूज करते हुए आना चाहिए, ठीक है। और अब चलो यहाँ पे सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग this formula. तो देखते हैं यहाँ पे क्या होता है इंटीग्रेशन। तो सबसे पहले वन बाय पाई बाहर है, देखो ये बाहर ही रहेगा। अब देखो इंटीग्रेशन करना है तो बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व करना है, तो कर्ली ब्रैकेट में दे देंगे, इसके पहले भी हमने कर्ली ब्रैकेट में दिए थे। Then यहाँ पे क्या है, e to the power a x by a square plus b square. तो ए और बी का वैल्यू क्या है, तो जो इसके पहले था ए और बी का वैल्यू यहाँ भी वही रहेगा। देखो यहाँ पे ए का वैल्यू माइनस वन है और बी का वैल्यू यहाँ भी एन है, देखो यहाँ पे भी वही था, है माइनस वन और एन, यहाँ पे भी वही है। इसका मतलब ये जो टर्म है ये बिल्कुल सेम टू सेम रहेगा। तो चलो हम यहाँ पे लिख लेंगे, क्या लिखना है, e to the power minus x by a square plus b square, यानी ही एन स्क्वायर प्लस वन या फिर वन प्लस एन स्क्वायर ऐसा लिख सकते हैं। जो इसके पहले था बिल्कुल वही लिखना है, बस आपको ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे चेंजेस करना है। ये साइन जो है इधर लेके आना है, कॉस जो है वो इधर ले जाना है और यहाँ पे माइनस करना है, ठीक है। वैसे आप चेक करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू माइनस वन, ओके, और minus of sine b x यानी साइन ऑफ एन एक्स हो जाएगा, और ये माइनस है, बी की वैल्यू यहाँ पे एन है तो n cos of n x, ये देखिए इस तरह से, समझ में आया। और अब यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट पूरा करेंगे और यहाँ लिमिट रख देंगे फ्रॉम जीरो से लेके टू पाई। और देखिए दोनों में डिफरेंस देखो, डिफरेंस आपको साफ साफ यहाँ पे जो हमने कहा था बिल्कुल वही है। ये प्लस था, यहाँ माइनस आ गया, और साइन कॉस की जो टर्म्स है वो एक्सचेंज कर दिए, बाकी सब कुछ सेम है। अब बस यहाँ पे भी लिमिट पुटअप करो, अपर लिमिट लोअर लिमिट, किसका है ये लिमिट, एक्स का लिमिट है। तो हमें क्या करना है, पूरा ये बाय यूजिंग पहले अपर लिमिट लिख लेना है माइनस, फिर पूरा ये बाय यूजिंग लोअर लिमिट यहाँ पे रखना है। तो वन बाय पाई बाहर में है तो बाहर रहने दो, ओके। और अब इसके बाद जो है हम यहाँ लिख लेंगे बाय यूजिंग अपर लिमिट, तो ये हो जाएगा e to the power minus of two pi by one plus n square, then ये minus sine of two n pi, ठीक है, minus n cos of two n pi, ये देखिए ये हो गया बाय यूजिंग अपर लिमिट, ठीक है। जहां जहां पे x था वहां वहां पे टू पाई रखे, यहां पे, यहां पे और यहां पे। और अब यही रखना है बाय यूजिंग लोअर लिमिट, तो ये minus e to the power zero by one plus n square, then minus sine of zero minus n cos of zero, ये देखिए इस तरह से। और अब ब्रैकेट पूरा करो, तो ये हमने लिमिट यहाँ पे पुटअप कर लिए। और अब लिमिट पुटअप करने के बाद अब देखो ये कहाँ तक सॉल्व हो रहा है, जहां तक ये जाएगा वहां तक सॉल्व करो तो वो होगा आपका बी एन। इसके पहले जो ए एन आया था बिल्कुल उसी तरह से ये बी एन यहाँ पे मिल रहा है। तो वन बाय पाई बाहर में है तो बाहर रहने दो, अब ये देखो क्या होगा, ये e to the power minus two pi by one plus a n square, ये एज it is रखो। और अब इसके अंदर क्या होगा, तो इसके पहले जो हमने आपको वैल्यूज लिख के दिए थे बिल्कुल उसी तरह से, ठीक है। ये जो साइन टू एन पाई है यहाँ पे हो जाएगा zero, cos two n pi है यहाँ पे हो जाएगा वन, साइन जीरो के जगह हो जाएगा जीरो, कॉस जीरो के जगह हो जाएगा वन, ठीक है, समझ में आया। तो चलो अब यहाँ लिखेंगे तो ये हो गया जीरो, फिर माइनस ऑफ एन यहाँ पे, क्योंकि कॉस टू एन पाई यानी वन हो जाएगा, वन इंटू एन, तो यहाँ पे आ गया। उसके बाद फिर minus e to the power zero यानी वन, यानी one by one plus n square, और ये हो जाएगा जीरो माइनस एन, ये देखिए इस तरह से, ओके। और अब ये क्या हो जाएगा, देखो अब ये माइनस एन बाहर ले लो, यहाँ पे माइनस एन है तो माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, तो ये ऐसा हो जाएगा वन बाय पाई बाहर में है तो ये हो जाएगा minus n e to the power minus two pi, ठीक है, और divided by one plus n square, और यहाँ पे plus n divided by one plus n square, ऐसा हो जाएगा। कॉमन ले लो यहाँ पे, देखो दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, एडिशन हो सकता है, यहाँ पे माइनस एन माइनस एन है, यहाँ पे एन है और यहाँ पे भी एन है, तो वो भी हम यहाँ ले लेंगे। तो थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं, तो ये हम यहाँ लिख लेंगे वन बाय पाई, ठीक है। ये जो एन है, एन को भी हम बाहर ले लेंगे, तो वन बाय पाई के जगह एन बाय पाई ऐसा लिख लो, ठीक है। एक मिनट, यहाँ पे एन बाय पाई लिख लेंगे, ठीक है, और ये हम यहाँ लिख लेंगे एन बाय पाई ऐसा। यहाँ पे क्या था वन बाय, यहाँ यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में पाई है, वहां पे भी पाई है, और अब पाई के बाद में यहाँ पे एक मिनट इसको और अच्छे से लिखते हैं हम, तो हम इसको ऐसा लिख लेंगे डिनोमिनेटर में pi one plus n square, इसके पहले भी वही था, ये देखो pi into one plus n square उसी तरह से। न्यूमरेटर में बस आपको यहाँ पे देखो क्या करना है, एन बाहर रखना है, एन हमने बाहर रखे, और अब यहाँ पे हम लिख लेंगे one minus e to the power minus of two pi ऐसा। देखो डिफरेंस देखो, इसके पहले क्या था one minus e to the power minus two pi यहां भी था और अब वहां पे भी है, बस क्या है इसके सामने यहाँ पे एन नहीं है, जबकि यहाँ इसके सामने एन है, वही एक डिफरेंस है। तो ये हमें बी एन मिल गया और इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, ये बी एन सफिशिएंट है। और फाइनली हमने आपको जो कहा था कि a n b n find out करना है, तो ए एन बी एन हमने फाइंड आउट कर लिया है। और अब जो है a zero a n b n तीनों में हमारे पास आ चुके हैं तीनों। देखो इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, यहाँ पे आपको तीनों के तीनों दिखाई देंगे जहां तक। तो ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको a zero a n b n तीनों दिख रहे हैं, और अब तीनों का यूज करके हमें फोरियर सीरीज का इक्वेशन तैयार करना है। ये था ए जीरो, ये था ए एन, ये देखिए, और ये हमने निकाले हैं बी एन।
ठीक है। और ये तीनों अब कहाँ पुट करना है, इक्वेशन नंबर वन में। कहाँ है इक्वेशन नंबर वन, देखिए ये था equation number one f of x का जो हमने स्टार्टिंग में लिख लिए थे। ये इक्वेशन में पुट करो, यहाँ ए जीरो पुट करो, मतलब वो वैल्यू ए एन की वैल्यू ये और बी एन की वैल्यू ये। तो चलो अब हम इसमें पुटअप कर लेंगे, इसको हम अब थोड़ा सा इसको ऊपर ले लेते हैं। तो इक्वेशन नंबर वन एम्प्लॉइज, देखो इक्वेशन नंबर वन में लेफ्ट हैंड साइड में है एफ ऑफ एक्स, तो एफ ऑफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे पुट कर लो। एफ ऑफ एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या दिया है प्रॉब्लम में, स्टार्टिंग में ही दिया था ना, एफ ऑफ एक्स का वैल्यू जो कि है e to the power minus x, तो वो यहाँ रखते हैं। देन इक्वेशन नंबर वन में था सबसे पहले ए जीरो बाई टू, तो ए जीरो का वैल्यू क्या था, अब फिर से नीचे लेना पड़ेगा। देखो ये देखो ए जीरो का वैल्यू, ठीक है ना, यहाँ पे क्या है ए जीरो बाई टू, ये ए जीरो का वैल्यू है ना, तो हम यहाँ लिख लेंगे one minus e to the power minus two pi by pi, ऐसा है। तो यहाँ पे हम वो रखते हैं, तो ये one minus e to the power minus of two pi by pi, और नीचे में टू था तो ये हो जाएगा टू पाई इस तरह से, ठीक है ना, नीचे में टू पाई था, ये देखो यहाँ पे e to the one minus e to the power minus two pi by pi, और यहाँ पे ए जीरो बाई टू है ना, ये देखो फार्मूले में क्या है इक्वेशन नंबर वन में ए जीरो बाई टू है, तो ये two into pi two pi हो जाएगा, तो हमने वही किया, देखो यहाँ पे टू पाई कर दिए इस तरह से, ठीक है। और अब प्लस प्लस यहाँ समेशन का symbol n equal to one up to infinity. अब यहाँ पे a n cos of a n cos of n x है, तो ए एन का वैल्यू ये है, तो हम यहाँ लिख देंगे ए एन का वैल्यू यानी one minus e to the power minus two pi by pi into one plus n square into cos of n x, ये देखिए, ठीक है। और अब यहाँ पे नेक्स्ट टर्म हमें लिखना है, तो चलो नेक्स्ट टर्म यहाँ लिखते हैं, तो प्लस समेशन का symbol n equal to one up to infinity, then one minus, यहाँ पे एक मिनट, ये जो है ये टर्म को थोड़ा सा उधर कर लेते हैं हम, तो बी एन को हमने साइड में किए, और अब देखो यहाँ पे बी एन का वैल्यू, बी एन का वैल्यू क्या था, एन स्टार्टिंग में है, तो यहाँ पे एन रखते हैं पहले, n one minus e to the power minus two pi by pi into one plus n square, ठीक है। और यहाँ पे sine of n x, sine of क्या है एन एक्स, तो ये फाइनली हमने इक्वेशन नंबर वन में सब कुछ पुट कर दिए जो यहाँ पे हमने फाइंड आउट किए थे, a zero a n b n जो हमने फाइंड आउट किए थे ना, वो हमने यहाँ सब कुछ पुट कर दिए। ये देखो ये है ए जीरो का वैल्यू, ये है ए एन का वैल्यू और ये है बी एन का वैल्यू, और अब इसको थोड़ा सा सॉल्व करो। थोड़ा सा सॉल्व करो मतलब जो कॉमन टर्म है वो पहले बाहर ले लो। कॉमन टर्म क्या है? देखो कॉमन टर्म आपको आपको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा। तीनों में कॉमन है। देखो क्या है न्यूमरेटर में one minus e to the power minus two pi इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। तो कॉमन वही ले लो, ठीक है, तीनों में से। और कुछ कॉमन मतलब बाकी सब रहने दो। और एक काम हो सकता है, पाई भी आप कॉमन ले ले सकते हो। देखो इसमें भी पाई है, इसमें भी पाई है, तीनों में पाई है। मतलब ये है कि कॉमन यहाँ पे दो टर्म हो सकते हैं, तो हम यहाँ लिख लेंगे one minus e to the power minus of two pi by pi. ये हमने सीधा सीधा कॉमन पार्ट तीनों में से बाहर ले लिए। और अब क्या क्या रहा, तो जो बचा है वो लिख लो। तो यहाँ बचा वन बाई टू बचा, तो वन बाई टू। और यहाँ बचा क्या, पहले तो समेशन का symbol as it is n equal to one up to infinity. और यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा है न्यूमरेटर में कॉस एन एक्स और डिनोमिनेटर में वन प्लस एन स्क्वायर, है कि नहीं। और इधर क्या बचा, इधर में पहले समेशन का symbol n equal to one up to infinity, numerator में साइन एन एक्स, यहाँ पे एन भी है, देखो यहाँ पे एन है, उसको हमने अभी तक कुछ यहाँ पे बाहर नहीं निकला ये एन, तो यहाँ पे लिख लेंगे n sine of n x और डिनोमिनेटर में वन प्लस एन स्क्वायर, ये इसको ब्रैकेट में दे दो वन प्लस एन स्क्वायर को, अच्छा दिखता है। तो ये हमने यहाँ तक एक्सटेंड की। और सॉल्व हो सकता है क्या? नहीं, और सॉल्व नहीं हो सकता, इसको आपको यहीं पे स्टॉप करना पड़ेगा। तो ये हमें फाइनली क्या मिला, ये हमें फाइनली फोरियर सीरीज जो क्वेश्चन में फाइंड आउट करने के लिए कहा था, जो फोरियर सीरीज बनाने के लिए कहा था e to the power minus x के लिए, तो वो ये हमने फाइंड आउट कर लिया है। और फाइनली प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो गया। थोड़ा सा इसको छोटा कर लेते हैं ताकि पूरा प्रॉब्लम आपको शो हो सके। तो ये देखिए, जहां तक आपको पूरा प्रॉब्लम दिख रहा है, ये हमें रिजल्ट मिला है, यही हमारा आंसर है। और इस तरह से ये पूरा प्रॉब्लम कंप्लीट हो चुका है। ये प्रॉब्लम काफी इंपॉर्टेंट है, इसके पहले ये एग्जाम में भी आया था, तो ये प्रॉब्लम की आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। इस तरह के प्रॉब्लम्स की अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो इस तरह के प्रॉब्लम में गलती कहाँ पे करते हैं, देखो बताते हैं, गलती होती है यहाँ पे। ये जो इंटीग्रेशन का फार्मूला है यहाँ पे और यहाँ पे जो हमने यूज किया है ए एन और बी एन में, और सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला भी अगर कई बार सही लिख लिए तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, लिमिट पुटअप करते समय गलती करते हैं, अपर लिमिट लोअर लिमिट, और वहीं पे गलती होती है और उसी के वजह से फाइनल आंसर रॉन्ग होता है। तो वो नहीं होना चाहिए, इसलिए इस तरह के प्रॉब्लम्स की आपको प्रैक्टिस करके देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये था फोरियर सीरीज ये यूनिट का प्रॉब्लम नंबर टू। इसके पहले जो हमने इसका एक प्रॉब्लम लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.